Hello friends, welcome to Joshi knitting channel. कैसे हो आप लोग? I really hope कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, ये देखिए, ये पैटर्न है, जालीदार knitting pattern है। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोग बुनाई में कुछ थोड़ा बदलाव लाएं, कुछ अपने डिज़ाइन को कुछ चेंज करके अप्लाई करें, तो ये देखिए मैंने इसमें हाफ स्वेटर में मैंने ये जालीदार पैटर्न डाला हुआ है और हाफ पैटर्न मैंने ऊपर इसका कुछ डिफरेंट सा बनाया हुआ है। तो ये देखिए कितना ये अलग सा लग रहा है और बहुत प्यारा लग रहा है। और एक बार आप इसे पूरी स्वेटर में, बैक में, फ्रंट में, दोनों में अप्लाई करें। ये रेगुलर गटाई वाली है, गोल राउंड की स्वेटर है। आगे भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो ये देखिए ये इसका बैक पार्ट है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, जाली जिस फंदे में आपको डालना है वो वाला फंदा आपने पहले नहीं निकालना है, उसके बगल वाला। यहाँ पर देखिए जाली वाले से आगे वाला फंदा आपने पहले लेना है, फिर आपने जाली वाला फंदा लेना है। तो हमारा ये जो लाइनिंग है ये बनकर आती है। देखिए इस तरह से हमारा, अगर सिंपल जाली आप बनाना चाहते हो तो आप वैसे भी बना सकते हो। अगर इस तरह से पहले आपने जाली के बगल वाला निकालना है और फिर आपने जिस फंदे पर जाली डालनी है वो वाला फंदा आपने आगे कर लेना है। इस पैटर्न को मैंने थर्टीन फंदों पर अप्लाई किया है। आप इलेवन पर भी कर सकते हो और कम या ज़्यादा उससे ले सकते हो फंदे अपने हिसाब से, या फिर जो आप प्रोजेक्ट बना रहे हो उसके अकॉर्डिंग आप फंदे ले सकते हो। और मैंने दो दो फंदे साइड में छोड़े हुए हैं, डायरेक्ट साइड से ही जाली नहीं ली है। तो इस तरह से मैं सारे में जाली डाल लेती हूँ। और फिर आपने क्या करना है, जिनमें हमने जाली डाली है सारे निडल आगे कर लेने हैं और दो चक्कर लगा लेने हैं कैरिज की। वूल आप अपने हिसाब से, जिस हिसाब की आपकी वूल है उस हिसाब से आप कैरिज का नंबर सेट कर लें। मैं नाइन नंबर पर बना रही हूँ, उस वाल की वूल है। तो इस तरह से फिर हमने वही करना है, जिस फंदे में हमने जाली डालनी है उससे बगल वाला फंदा लेना है, फिर उस फंदे को लेना है, ताकि हमारा जो जाली है वो बहुत ही क्लियर आए और फिनिशिंग उसकी काफ़ी अच्छी दिखती है। इस तरह से फिर हम सारे निडल आगे कर देते हैं। फिर से हमने वही करना है, दो जाली निकाल ली है, तीसरी जाली डालनी है तो तीसरी जाली से आगे वाला फंदा हमने पहले लेना है।
फिर हम पूरे प्रोजेक्ट में इसी तरह से डिज़ाइन को अप्लाई करते रहेंगे। और आप मेरे चैनल पर और भी डिज़ाइन देखने चाहते हो तो एक बार चैनल पर विज़िट ज़रूर कीजिए और आपको कुछ डिज़ाइन की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। और अगर आप चैनल पर न्यू हो तो please subscribe and share with your friends and family. अब हमने तीन तीन जाली डाल ली है तो हम दो जाली बीच में फिर हम ले आएंगे, तो दोनों हमने इस तरह से लेने हैं और डाल देने हैं। इनमें हमने कुछ भी नहीं करना है। ज़ीरो के साइड वाले दोनों नीडल हमने आगे करने ट्रांसफ़र में लेने हैं और उसे डाल लेना है। फिर हम इस तरह से अप्लाई कर लेंगे। अब हम दो चक्कर लगा लेंगे। इस तरह से देखिए हमारा ये पैटर्न बनकर रेडी हो जाता है। इस तरह से आप इस जाली को खड़ी में भी डाल सकते हैं ऊपर की साइड को, लेकिन हमने उसके अपोजिट करना होगा। पहले हमने जाली ज़ीरो से डालनी होगी, फिर हमने बाहर को जाली डालनी होगी। इस वाली डिज़ाइन में जब हम नीचे से ऊपर को बना रहे हैं तो हम साइड से जाली अंदर को डाल रहे हैं। जो लोग बुनाई करते हैं, थोड़ा सा भी जानते हैं, उन्हें पता है। तो ये देखिए, ये हमारा पूरी स्वेटर में कुछ इस तरह का पैटर्न लगता है। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए आपको ये पैटर्न कैसा लगा। और अब इसके ऊपर मैं यहाँ पर से कुछ डिफरेंट सा लुक देने वाली हूँ इस स्वेटर को। यहाँ पर तक मैंने हाफ में ये वाला डिज़ाइन डाला है और हाफ में मैंने थोड़ा सा बदलाव कर लिया है। ये देखिए, ये आगे का पार्ट है, तो जितना मैंने आगे जाली डाली है उतना ही मैंने पीछे भी जाली डाल दी है। और अब ये हमारा ट्रांसफ़र टूल है और हमने इसे दो फंदे अंदर की ओर पलटने हैं और तीन फंदे हमने बाहर की ओर पलट लेने हैं। इस तरह से देखिए, दो फंदे हमने पहले लेने हैं साइड के, फिर हमने बगल के तीन फंदे बाहर को पलट लेने हैं इस तरह से। यहाँ पर भी हम वही करेंगे, पहले दो फंदे लेंगे, फिर तीन फंदे हम ट्रांसफ़र टूल में लेंगे और उन्हें आगे ट्रांसफ़र कर देंगे। बहुत इजी है और काफ़ी अच्छा ये बनकर आता है, काफ़ी अच्छा लुक हमें देखने को मिलेगा। मैं पूरी cardigan भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो अगर आप लोगों को राउंड नेक की cardigan machine में बनाना है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो ये देखिए, फिर मैंने आठ सिलाइयाँ लगा ली हैं। फिर से मैं यही प्रोसेस करूँगी।
दो फंदे अंदर की ओर पलटने हैं और दो फंदे हमने यहाँ से भी लेफ्ट, या ध्यान रखिए आपने पहले दो फंदे लेने हैं ट्रांसफ़र टूल में, फिर आपने तीन फंदे लेने हैं। तो हमने सारे फंदे इसी तरह से पलट लेने हैं। फिर से आठ सिलाइयाँ चला लेंगे, वो आपकी मर्ज़ी है, आप आठ चला आठ सिलाई चला लें या फिर उससे ज़्यादा चला लें, कम चला लें, जितने आपको दूरी पर मोड़ चाहिए आप उतने दूरी पर इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इस तरह का हमारा बनकर आएगा। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। Thanks for watching, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।